राज्यों को एक पुजदी अतिरिक्त विनिर्मान कर लगाने संबंद भी प्रावधान हटा लिया गया है और जेयस्टी लागुमोने के पहले पांच साल के दौरान राज्यों को राज्यों स्वनिक्सान की भरपाई की गैरंटी दी जाएगी ये भी प्रावधान क्या जाएगा कि जेयस्टी लागुमोने पर केंद्रों और राज्यों के बीच विवाध की सूरत में जेयस्टी परिषद में मामला जाए और वही फैसला करें इस परिषद में केंद्रों और राज्यों के नुमाइंदे होंगे राज्यों के विक्त मंत्रियों के साथ बैठिक के बाद केंजर विक्त मंत्री अरुंजेती ने बिल पर सहमती बनाने के लिए प्रमुक राज्यों के गलों से बादसी शिरी कर दी है कॉंग्रिस नेताओं से कई दौर की बादसी पहले ही हो चुकी है अब बिल का अंतिम फाका तैयार करने के लिए वित्तमंत्री इस हफ़े लेट्स मेताओं के साथ साथ छोटे दलों से भी मुलाकात करेंगे सरकार ने कहा कि इस बिल को तुरन पास की जाने की आविश्रकता है क्योंकि हर पब्लिक सर्विंट को अपनी वार्शिक संपतियों और देंदारियों की खोशना करनी है और एकत्री जुलाई तक ये करना ज़रूरी है इसलिए इस बिल पास किये जाने की ज़रूरत है जब कार्मिक मंत्री डॉक्टर जितेंगर सिंग ने सदन को ये आश्वासन दिया कि सरकार धिस्टशार को रोपने के देश्ट से ये बिल ला रही है तो सदन में धनी मत से इस बिल को पास कर दिया गया सरकार की कोशिश यही है कि राजिसभा में इस बिल को आज ही पास करवा ले जो कवाहा हरिश दुलानी के 2002 से गायब था वो सल्मान के बरी होने के बाद सामने आया है और कहा है कि सल्मान ने ही गोली चलाई थी दुलानी वही ड्राईवर है जिसकी गवाई पर सल्मान के खिलाब केस दर्च हुआ था केस चला था उसी गवाई के बरसों तक गायब रहने के बाद सल्मान बरी भी हुए कई बार कोश में जमानती वारिट की निकाला था लेकिन दुलानी सामने नहीं आया चिंकार शिकार मामले के एहला गवाईरी सितलानी का खिलासा अभीए के सल्मान खान पर भारी पर सकता है दुलानी में कहा है कि उन्हें कोच में गायब बताया गया जब ठी रहत पही डहीं नहीं गए सल्मान को बचाने के लिए इनी कवाई के लिए इसी नहीं गुलाया हाफिस ने कहा है कि कश्मीर में जुए विरोध मार्च की अगुवाई लशकर का एक कमांडर कर रहा था हमेशा खुट को लशकर इताइबा से अलग बताने वाले हाफिस ने 27-11 हमलों के बार पहली बारातन की संगचन के बारे में सारवजनिक तौर पर कुछ कहा है पाकिस्तान समय दुनिया भर में लशकर के बैन होने की वज़ा से हाफिस सहीर हमेशा जमात और दावा को खुट का संगचन बताते हुए खुले तौर पर लशकर से कनेक्शन होने की बाद से इंकार करता रहा है हाफिस के बायान से ये सावित हो गया है कि बीदे दो दिनों से पाकिस्तान सक्कान कस्मीर में भड़की निल्सा को और बढ़ाने की कोशिश की है और इसे सिविल राइट से जोड़कर पायदा उठाने की ही कोशिश कर रही है सताधारी आमादमी के विधायकों पर गिरिंगाज को पार्टी के में ता केजरिवाल में साचिस करा दिया दिल्ली की जनलता के नाम संदेश में केजरिवाल ने कहा कि पिछले कुछ दिनों से आमादमी पार्टी के उपर दमन चक्री चलाया जा रहा है कुछे इनने की कोशिश की जा रही है हमारे दस विधायकों के विरिफ्कार कर चिके है और एक विधायक के घर पर रेट परवाई गई है इतना ही नहीं केजरिवाल ने मोरी सरकार पर खुला हमला बोलते हुए कहा है कि हमारे इक इस विधायकों को जूटा सच्चा ओफिस आफ प्रॉफिट कहेकर आयोग्य साबित करने की कोशिश की है और इन्होंने हमारे एक सांसर को सस्पेंट कर दिया चुनाव आयोग ने कहा है कि अगर डलोग की मदद की ज़रूरत होगी तो इनकी मदद लेंगे लेकिन फिलहार आयोग ने इन्हें पार्टी बनाने की ज़रूरत नहीं समझे चुनाव आयोग इस मामले की अगली सनुवाई 10 अगस्त को करेगा लाब के पद मामले में आम आधिपाटी के 21 वधायों की वधायकी पर कलवा लगती है मार्च के 2015 में दिली सब्का ने अपने 21 वधायकों को संसदिय सक्षीव बनाया था इसके खिलाफ प्रिशान्थ पटेन नाम के शक्स ने राष्ट पती के पास याचिका लगा कर आरूप लगाया की किस वधायक लाब के पद्वर है इसलिए इनकी सब्सका रध होने चाहिए रहुल गांधी को 23 अगस्त तक ओच के सामने अपना पक्स लखना है दरसल रहुल गांधी ने लोगसभा चुनावों के समय अपने एक चुनावी भासर में आरेसेस कुमात्मा गांधी की हत्या के लिए जिम्धा ठेराया था और आरेसेस ने उन्हीं अदालत में चुना दिनी थी जानकारों का तेना है कि राहुल गांधी अगर अपने बयान पर कायम रहते हैं और जेल जाने से नहीं डरते हैं तो उन्हें नया राजनेतिक जीवन लोचकता है कॉंग्रिस के नेता भी इशारा कर रही है कि राहुल मांफी नहीं मांगेंगे कलिस मसले पर M.P. वधान सभा के साथ 7 राज्य सभा में भी जम्ड कर हंगामा हुआ अब मद्रदेश तरकार में ग्रह मंत्री घुपेंदी सिंग में पूरे मामने की जान्ट के आदेश की है ग्रेमंत्री भुपेंद सिंग ने कल बताया कि मन्सोर में महीलाओं से मिले मास की रिपोर्ट हैं बफेलो मीठ की पुष्की भूई है लेकिन राज्य में उसके बढ़ी ले जाने की मनाई है इसलिए दोनों महीलाओं को जेल पे जा गया है ग्रेमंत्री के इस बयान के बाद मामला मायावती ने इस मामले को राज्य सभा में उठाया और दोशियों पर कड़ी कारवाई की मालती उन्होंने शाधी का जहासा देकर एक लड़की से कतर तोर पर रेट करने वाले एक यूवप की चक्पलों से पुटाय कर दी मामला सुकार तोर गाओं के पास का है यहाँ 25 वर्ष से यूवप ने जहासा देकर अपनी प्रेमी का पिसाथ संबन बनाने के बाद स्वाधी करने से इंकार कर दिया इस मामले की जानकारी मिलने के बाद शुक्टी दिसाई और उनके संगठन की एक अन्य सगस्ता ने आरोपी लड़के की जम कर पिटाई कर दी घचना के बाद स्थानिय पुलिस ने आरोपी को गिरुपकार कर दिया है और उसके खिलास मामला दर्ज कर लिया गया है हाई कोच ने प्राइविट स्कूलों को फुल विचार याचिका को फारिच कर दिया है ये वो स्कूल है जो सरकारी जमीन पर बन हुए है दिल्ली सरकार के सिक्षा में देशाले ने कुछ वक्त पहले आदेश दिया था कि बिना विधाग से पहले इजाज़त लिए सरकारी जमीन पर बने प्राइविट स्कूल फीज में की पढ़ा सकते है और अगर स्कूल ऐसा करते हैं तो उनके खिलाब कारवाई की जा सकती है दिल्ली सरकार के इस आदेश को प्राइविट स्कूलों में हाई कोट्स में चनाती रही ती इस पर कोट्स सरकार के पक्ष़ में पैस्ला सिमाया था मामले के सनुवाई अब 24 अगस्त को होगी सुपीर्म कोर्ट में इसाफ किया कि अब किसी को अंत्रिम राहत में ही दी जाएगी और केस में अंत्रिम दहस केंगी पिछली सनवाई में कोर्ट में आदेश दिया था कि मामले के अगली सनवाई के दिन एक भी सिक्षा मित्र कोर्ट में नहीं आना चाहिए इन्ने पंजाब नास्ल बैंक और HBFC बैंक भी शामिल है इसके अलावा SBI और ICICI बैंक सहित आज अन्या को इंडिस्टान देशों का कड़ाई से पालन करने को कहा गया है सारवजनिक शेत्र के एक बैंक से मिली जानकारी के अधार पार रिजर्व बैंक में ऑक्टोबर नविंबर 2015 में 21 बैंकों में धन बाहर भेजने की जाच गी ती केंडरे बैंक ने कलच्वारी बयानी कहा कि उसमें 13 बैंकों कर जुर्मान अलगाया है सुत्र का फिना है कि उन्हें जुलाई को चमोली के टीम और आईटी बीधी के अधिकारी अबारा खोती इलाके में सर्वे करने गए तो उन्होंने वहाँ हतियार बन चीनी सैनिकों को देखा चीनी सैनिक तुन जुन लापास टक पहुँच गए थे भारती अधिकारियों को देखकर चीनी सैनिक वापस अपने इलाके में लौच गए इंजिन्द लापास तक चीन ने अपने एरिया में सड़क बना रखी है और आराम से इस पास तक आ जा सकते है उत्राखन के सीम हरी सावत ने चीनी सैनिकों की जुस्टेट की ख़बर की पुष्टी करते ले कहा है ये चिल्दा की बात है रावत ने कहा कि केंजि सरकार को इस इलाके की निजिरानी कड़ी कर देनी चाहिए सामचार बज़े इस पर पैसला भी आ सकता है वही सूतर बताते हैं कि नर्सिंग के रियो जाने के आशार कम है नादा ने मामली में साजिश के जाने के आरोकों पर कर नर्सिंग का पक्ष सुना और इस फैसले को गुरुवार तक के लिए ताव दिया स्वास्तिय विशेशगेओं ने कल कहा कि पहलवान नर्सिंग यादफ के जो प्टेस्ट में पाए गए कतिबंदित पदार्ट मेठान डिये नोनें का सेवन करने के बाद वे लंबे समय तक सुरीन में रह सकता है और मुत्र नमूने में आठ हक्तों तक इसकी मौजूद भी पाए जा सकती है इस वीश नर्सिंग ने पुलिस में एफायार दर्ज करा के ले कहा कि उन्हें शक्त है कि उसके खाने में किसी ने ऐसा कुछ मिलाया जिससे वो जो प्टेस्ट में टेल हो गए नर्सिंग ने एफायार में एक नाबालिक पहलवान का नाम धी नाम दिया है पलहाल नर्सिंग यादख की जगा प्रवीन राणा का नाम फिल दिया गया है अब नाड़ा की कमेटी नर्सिंग यादख क्यारों को पीजास कर रही है बही मोडी सरकार में टेल और यूवा मामियों के मंत्री विजे गोयल ने साथ साथ कह दिया इनर सिंग यादत की जगा प्रवीन राणा को ओलम्पिक में टिकेट नहीं मिल सकता है इस वभारती पुष्टी संथ के अध्यक्ष प्रिज भूशन सर्ण सिंग ने कहा कि मंत्री जी के पास इस विश्य पर साय जनकारी नहीं होगी फेडरेशन और पहलवानों के बीच टक्रार के कई मामने सामने आ चुके हैं लेकिन पहली बार फेडरेशन और मंत्राले के बीच विवाद नजर आ रहा है रियो के लिए क्वालपाई करने वाले इंडजीत का बाई जून को तक्रियोगिता से इतल लिया गया ए नमूना पॉजिटिट आया गया था उन्हें नादर ने कहा कि उनके बी नमूने की साथ दिन के अंदर जाच की जाएगी और उसमें नाकाम रहने पर उनका दोप में असफल होने की तुछ दिन जाएगी लेकिन अब पता चला है कि उनकी जून को लिया गया नमूना नेगितिट रहा